Hello everyone and welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग डिस्कस करेंगे ROTO PUMPS के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी यहाँ पे तरह-तरह के पंप्स बनाती है जो कि कई सारे इंडस्ट्रीज़ के अंदर यूज़ होते हैं, be it sugar, paper industry, paint industry, oil industry, chemical industry. In fact आपका एक्सप्लोसिव और मरीन और डिफेंस सेक्टर के अंदर भी यूज़ होता है। तो एक तरह से लार्ज इनके एप्लीकेशंस हैं और कई तरह के यहाँ पे पंप्स बनाती है। अगर आप लोग यहाँ पे जाके देखोगे इनके प्रोडक्ट्स के अंदर तो भी आप लोग देख सकते हो। अ, एक सेकेंड, प्रोडक्ट्स के अंदर देखोगे तो कई सारे आपको यहाँ पे, अ, कैटेगरीज और उसके अंदर भी सब कैटेगरीज आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये चीज़ आप चेकआउट कर सकते हो। लेकिन मोस्टली हम लोग को देखना ये होता है कि किन-किन सेक्टर्स को ये केटर कर रहे हैं। तो अभी जितने भी यहाँ पे सेक्टर्स को ये केटर कर रहे हैं, शुगर को हटा दो तो बाकी सारे यहाँ पे अगर एक तरह से देखा जाए तो, और फूड और बेवरेजेस को भी थोड़ा सा एक्सक्लूड कर सकते हो। उसके अलावा बाकी अगर चीज़ें देखी जाए तो बाकी सेक्टर ग्रो करते नजर आ रहे हैं। तो अगर ये जिन सेक्टर्स को केटर कर रहा है वो ग्रो करेंगे तो ऑब्वियसली यहाँ पे कंपनी की सेल्स भी बढ़ेगी और वो चीज़ हम लोग को नजर भी आ रही है। यहाँ पे सेल्स अराउंड देखा जाए तो 19.5% के आसपास की है, प्रॉफिट ग्रोथ 45% पे। तो इसके चलते हम लोग यहाँ पे एटलीस्ट ये कह सकते हैं कि कंपनी की वैल्यूएशन हम लोग को अच्छी खासी मिल रही है और उसके साथ साथ कंपनी की एफिशिएंसी भी अच्छी है। कंपनी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं है, 1300 करोड़ की कंपनी है, कोई ऐसा यहाँ पे प्लेजिंग्स वगैरह नहीं है। डेट टू रिजर्व्स में कंपनी का डेट भी नहीं है। तो ओवरऑल फंडामेंटली एटलीस्ट हम लोग यहाँ तक के ऑब्जर्वेशन के बाद कह सकते हैं कि स्ट्रॉन्ग है यहाँ पे कंपनी। कंपनी की प्रॉफिट एंड लॉस में अगर बात की जाए तो सेल्स यहाँ पे अगर देखोगे तो ट्रेलिंग 12 मंथ में थोड़ी सी एक्सपेक्टेशन से कम बढ़ी है अभी तक के अंदर। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा तेज़ी से कह सकते हो कि इस साल सेल्स नहीं बढ़ रही है। ना ही यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी की मार्जिन्स बढ़ते नजर आ रहे हैं। तो इसके चलते यहाँ पे बहुत ज़्यादा डिफरेंस अभी तक हम लोग को नज़र नहीं आया है। ऑल्दो यहाँ पे अगर देखा जाए लास्ट क्वार्टर के अंदर कंपनी अगर पुल करती है तो हम लोग को थोड़ा सा फिर से एक अच्छी ग्रोथ देखने के लिए मिल सकती है, बट वो आने वाले समय में हम लोग को पता चलेगा क्या है क्या नहीं है। अभी के लिए फिलहाल देखा जाए तो कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है। एक चीज़ हम लोग और चेक कर लेते हैं। यहाँ पे अगर, अ, 3 साल या 5 साल की भी प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो वो भी काफ़ी अच्छे नंबर्स हम लोग को यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। जिसके चलते एटलीस्ट हम लोग ये तो कह सकते हैं कि कंपनी की वैल्यूएशन यहाँ पे अच्छी है। बहुत ज़्यादा यहाँ पे हम लोग को कह सकते हो कि महंगी कंपनी नहीं लेनी पड़ रही है अगर यहाँ पे करंट लेवल्स पे बाय करते हो तो। और एक तरह से देखा जाए लॉन्गर टर्म के अंदर अगर इसको होल्ड करते हो तो आपको डेफिनेटली एक यहाँ पे रिटर्न अच्छा मिल सकता है, क्योंकि कंपनी का नेचर ऑफ बिजनेस एक तरह से ऐसा है कि यहाँ पे ग्रो करेगी ही करेगी। प्रमोटर्स की होल्डिंग अगर देखो तो यहाँ पे 69 से बढ़ते हुए 67 पे आई है, थोड़ी सी यहाँ पे कम हुई है। एफ आई की होल्डिंग यहाँ पे काफ़ी हद तक बढ़ी, जो कि एक अच्छी बात है। पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे कम हुई है। अब आ जाते हैं चार्ट्स पे। तो चार्ट्स पे देखोगे तो यहाँ पे सिंपली हायर हाइज और हायर लोज है। तो लॉन्ग टर्म अगर आप एम कर रहे हो तो यहाँ पे डेफिनेटली बाइंग कर सकते हो, कोई बहुत ज़्यादा सोचने वाली इसमें बात नहीं है। बट अगर आप स्विंग ट्रेड एम करते हो, मतलब स्विंग ट्रेड अगर यहाँ पे करना चाहते हो तो यहाँ पे सिंपली आपको बाय करना होगा 430 के ऊपर, और इसके ऊपर अगर आप टारगेट लोगे तो यहाँ पे 20-25% तक का बड़े ही आसानी से मिल सकता है आपको।
बट एक चीज़ है कि स्टॉप लॉस आपको यहाँ पे फेवरेबल मिलना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे एक बार को देखो तो यहाँ पे मार्केट इन वाले लेवल्स पे ब्रेकआउट दी, लेकिन यहाँ पे सस्टेन नहीं की है। तो ये चीज़ हम लोग को फर्दर भी देखने के लिए मिल सकती है, कोई भी चीज़ एब्सोल्यूट नहीं होती है। लेकिन उसके बावजूद अगर यहाँ पे ऑल टाइम हाई है, ब्रेक करता है तो और अच्छा टारगेट आपको देखने के लिए मिल सकता है। कुछ नहीं तब भी आपको 20-25% आराम से मिल जाएगा, लेकिन स्टॉप लॉस फेवरेबल होना चाहिए। बाकी स्विंग ट्रेड अगर आपको लेनी नहीं लेनी है, इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए बाय करना है तो हायर हाइज हायर लोज है, यहाँ पे कंपनी को बाय कर सकते हो। अच्छी वैल्यूएशन, अच्छा मतलब बिजनेस मॉडल अगर यहाँ पे देखा जाए तो है, तो उस हिसाब से यहाँ पे आके आप डिसीजन बना सकते हो। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना, बेल आइकन वाले नोटिफिकेशन बटन जरूर दबाना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.